नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
एनडीए को मिली बहुमत, Jharkhand बीजेपी कार्यालय में जश्न का माहौल। लोकसभा चुनाव में एनडीए को बहुमत मिलने पर बीजेपी के रांची मुख्यालय में जश्न शुरू हो गया है। लोकसभा चुनाव में बहुमत का आंकड़ा पार करने पर Jharkhand के नेता प्रतिपक्ष अमर बाउरी ने देश की जनता का आभार व्यक्त किया और कहा है कि तीसरी बार सत्ता में वापस लाने के लिए जनता का धन्यवाद। वहीं Jharkhand की पाँच सीटों जिनमें बीजेपी की हार हुई है पर बोलते हुए उन्होंने कहा है कि अभी तो जश्न का माहौल है, हार पर मंथन किया जाएगा। बता दें कि लोकसभा में बीजेपी को आठ सीटों पर जीत मिली है, वहीं जेएमएम को तीन सीटों पर जीत दर्ज की है तो कांग्रेस भी दो सीटों पर अपना परचम लहराया है। वहीं आजसू ने भी एक सीट पर जीत दर्ज की है। बीजेपी ने गोड्डा, चतरा, धनबाद, रांची, हजारीबाग, कोडरमा, जमशेदपुर, पलामू में जीत दर्ज की है। गिरिडीह लोकसभा चुनाव को लेकर जयराम महतो और आजसू के समर्थक भिड़े। गिरिडीह लोकसभा चुनाव को लेकर हो रही मतगणना के बीच आजसू प्रत्याशी चंद्रप्रकाश चौधरी के समर्थक और निर्दलीय प्रत्याशी जयराम महतो के समर्थक आपस में भिड़ गए। इस दौरान न सिर्फ जमकर नारेबाजी की गई बल्कि आजसू उम्मीदवार के कैंप में जमकर तोड़फोड़ कर दी गई। इस दौरान पुलिस ने वाटर कैनन का इस्तेमाल किया, जिससे स्थिति नियंत्रण में है। पुलिस ने उग्र कार्यकर्ताओं पर लाठीचार्ज भी किया है। वहीं आँसू गैस के गोले छोड़े गए। बोकारो एसपी पूज्य प्रकाश खुद मौके पर पहुँचे और स्थिति को नियंत्रित करने में जुट गए हैं। गांडे से कल्पना सोरेन ने छब्बीस हजार चार सौ तिरासी वोटों से जीती, बीजेपी के दिलीप वर्मा को हराया। गांडे से कल्पना सोरेन ने उपचुनाव जीत गई है। उन्होंने बीजेपी के दिलीप वर्मा को छब्बीस हजार चार सौ तिरासी वोटों से हराया है। बता दें कि कल्पना सोरेन को एक लाख आठ हजार नौ सौ पचहत्तर वोट मिले हैं, जबकि दिलीप वर्मा को बयासी हजार चार सौ बानवे वोट मिले हैं। वहीं गांडे विधानसभा उपचुनाव पर सभी की निगाहें टिकी थी। यह सीट हॉट सीटों में शुमार थी, क्योंकि इस सीट से पूर्व सीएम हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन अपनी राजनीतिक पारी की शुरुआत कर रही है। कल्पना सोरेन ने जीत के बाद पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की मां व सास रूपी सोरेन का आशीर्वाद लिया है। तीसरी बार एनडीए की सरकार बनाने पर बोले पीएम मोदी, देश की जनता को नमस्कार। पीएम नरेंद्र मोदी ने लोकसभा चुनाव में एनडीए की जीत को विकसित भारत के प्रण की जीत करार दिया और कहा है कि इस चुनाव में देशवासियों ने भारतीय जनता पार्टी और उसके नेतृत्व वाले गठबंधन पर पूर्ण विश्वास जताया है। बीजेपी मुख्यालय में कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि आज की ये विजय दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र की जीत है। ये भारत के संविधान पर अटूट निष्ठा की जीत है। ये विकसित भारत के प्रण की जीत है। ये सबका साथ सबका विकास के मंत्र की जीत है। ये 140 करोड़ भारतीयों की जीत है। उन्होंने कहा, उन्नीस सौ बासठ के बाद पहली बार कोई सरकार अपने दो कार्यकाल पूरा करने के बाद लगातार तीसरी बार सत्ता में आई है।
इंडिया की बढ़ी सीटों ने चंपई सोरेन का बढ़ाया कद। लोकसभा चुनाव के चुनाव परिणामों में इंडिया की बढ़ी सीटों ने मुख्यमंत्री चंपई सोरेन का भी कद बड़ा कर दिया है। चंपई सोरेन ने सभी क्षेत्रों में कैंप कर प्रत्याशियों के पक्ष में अभियान चलाया। चुनाव परिणामों को उन्होंने गठबंधन के पक्ष में बताते हुए लोगों को धन्यवाद किया है। उन्होंने एक्स पर लिखा है कि मात्र एक सांसद के साथ शुरू हुए इस चुनाव अभियान के बाद लोगों ने इंडी गठबंधन के पाँच सांसद और एक विधायक चुनकर हम पर जो विश्वास दिखाया है, उसके लिए हम लोग आभारी हैं। चंपई सोरेन ने कहा है कि सभी विजयी प्रत्याशियों को बधाई एवं हर एक वोटर को धन्यवाद। Jharkhand की दो सीटों पर महिलाओं का कब्जा बरकरार, अन्नपूर्णा देवी व जोबा मांझी ने की जीत दर्ज। Jharkhand की चौदह लोकसभा सीटों के नतीजे घोषित हो गए हैं। इनमें से दो सीटों पर महिला प्रत्याशी अन्नपूर्णा देवी व जोबा मांझी की जीत हुई है। कोडरमा से अन्नपूर्णा देवी जबकि सिंहभूम से जोबा मांझी की जीत हासिल हुई है। बता दें, सिंहभूम सीट से इंडिया गठबंधन की प्रत्याशी जोबा मांझी ने भाजपा प्रत्याशी गीता कोड़ा को एक लाख छियासठ हज़ार नौ सौ तिरासी मतों के अंतर से हराया है। इस जीत के साथ जोबा मांझी पहली बार सांसद पहुंचेंगी, जबकि गीता कोड़ा का दूसरी बार सांसद बनने का सपना पूरा नहीं हो सका है। Jharkhand में बीजेपी को बड़ा नुकसान, एनडीए को नौ तो इंडिया को पाँच पर जीत। लोकसभा चुनाव 2024 के परिणाम मंगलवार को जारी हो गए हैं। इसके साथ यह साफ हो गया है कि देश में एक बार फिर मोदी सरकार की वापसी होने जा रही है। इसके बावजूद एनडीए को Jharkhand में बड़ा झटका लगा है, क्योंकि 2019 में 12 सीटों पर कब्जा जमाने वाले एनडीए गठबंधन को इस बार पाँच सीटों का नुकसान हुआ है। वहीं इंडिया गठबंधन का प्रदर्शन बीते बार के मुकाबले बेहतर शानदार रहा है। बता दें, इंडिया गठबंधन ने Jharkhand में पाँच सीटों पर अपना कब्जा जमाया है। इसमें लोहरदगा, खूंटी, दुमका, राजमहल और सिंहभूम सीट शामिल है। वहीं खूंटी और लोहरदगा पर कांग्रेस ने अपना कब्जा जमाया तो राजमहल, दुमका और सिंहभूम सीट झामुमो के खाते गई है। बाकी सभी सीटों पर भाजपा का कब्जा रहा है। Jharkhand की सबसे हाई प्रोफाइल सीट खूंटी की बात करें तो यहाँ पर केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा को हार का सामना करना पड़ा है। उन्हें कांग्रेस प्रत्याशी कालीचरण मुंडा से एक लाख उनचास हज़ार छह सौ पचहत्तर वोटों से हार का सामना करना पड़ा है। लालू यादव का फॉर्मूला जिसने कांग्रेस को दिलाई बड़ी बढ़त। भारतीय जनता पार्टी बीजेपी जिस तरह विपक्षियों के एक बयान पर चुनावी हवा का रुख बदल देती थी, ठीक उसी तरह इस बार कांग्रेस और विपक्ष ने किया है। अब की बार 400 पार नारे को विपक्ष ने ऐसा प्रचारित किया जैसे भाजपा कुछ ऐसा करने जा रही जो दलितों के लिए अच्छा नहीं होगा। आपको याद होगा आरएसएस प्रमुख ने पिछले एक चुनाव में बयान दिया था जिसमें आरक्षण को लेकर कुछ बातें कही थी। कांग्रेस और आरजेडी सहित पूरा मोदी विरोधी कुनबा एक होकर इसे प्रचारित करने में लग गया कि बीजेपी आरक्षण बदलना चाहती है। मंझे हुए राजनेता लालू यादव यही तक नहीं रुके, वे गुरु गोलवलकर की किताब मंच ऑफ थॉट लेकर घूमने लगे और पन्ने पलट कर यह जताने की कोशिश में कामयाब रहे कि संघ आर्थिक आरक्षण का पक्षधर है और किताब में भी यह लिखा है। इसका उस समय के चुनाव परिणाम पर असर सभी को पता है। बता दें, इस बार के चुनाव में इसके अलावा भी कई क्षेत्रों में रही सही कसर पार्टी के अंदरूनी कलह ने पूरी कर दी है। पार्टी के कई वरिष्ठ नेताओं को केवल मोदी मैजिक का ही सहारा था। जितनी सीटें आई है वो हकीकत में मोदी मैजिक के कारण ही आ सकी, नहीं तो और बुरी स्थिति होती। Jharkhand की सभी आदिवासी सीटें बीजेपी हार गई है। इंडिया गठबंधन के शानदार प्रदर्शन पर रांची के कांग्रेस मुख्यालय में जश्न। इंडिया गठबंधन के Jharkhand समेत पूरे देश में बेहतर प्रदर्शन को लेकर प्रदेश कांग्रेस मुख्यालय में कांग्रेस नेताओं एवं कार्यकर्ताओं ने जश्न मनाया है। Jharkhand कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर के नेतृत्व में पटाखे जलाकर और मिठाइयां बांटकर खुशियां मनाई गई। इस दौरान प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने जनता के प्रति आभार जताया। उन्होंने कहा है कि exit Pol के आंकड़े एग्जिट हो गए, जनता ने अपने जनादेश में हमें भरपूर समर्थन दिया है। Jharkhand कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा है कि exit Pol एग्जिट हो गया, वहीं जनता के जनादेश को जिस तरह से कम आंका गया उसे जनता ने ध्वस्त कर दिया। राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा और भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान देश के करोड़ों लोगों से मिले और उनकी समस्याओं को जानकर संघर्ष की पृष्ठभूमि तैयार की। उनकी समस्याओं के समाधान का रास्ता निकालकर हम इस चुनाव में जनता के बीच गए हैं। चतरा लोकसभा में बीजेपी ने मनाया जश्न तो केएन त्रिपाठी ने लगाया आरोप। चतरा से भाजपा प्रत्याशी कालीचरण सिंह की निर्णायक बढ़त को देखकर कार्यकर्ताओं ने जश्न मनाना शुरू कर दिया। बैंड बाजा पटाखे फोड़कर भाजपा कार्यकर्ताओं द्वारा जश्न मनाया जाने लगा। इस पर कांग्रेस प्रत्याशी केएन त्रिपाठी ने इन पर फायरिंग करने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा है कि यह उचित नहीं है। इस क्रम में वे डीएसपी और पुलिस के जवान से भी उलझ गए। उन्होंने पूरे मामले की शिकायत जिला निर्वाचन पदाधिकारी व उपायुक्त रमेश घोलप से भी की है। बता दें, चतरा में भाजपा प्रत्याशी कालीचरण सिंह की निर्णायक बढ़त के बाद मतगणना केंद्र के समीप भाजपा कार्यकर्ताओं ने जश्न मनाना शुरू कर दिया। कार्यकर्ता बैंड बाजे के साथ पटाखे फोड़कर जीत का जश्न मनाने लगे। वहीं भाजपा प्रत्याशी कालीचरण सिंह बारहवें राउंड तक करीब एक लाख पच्चीस हजार वोट से कांग्रेस प्रत्याशी केएन त्रिपाठी से आगे चल रहे थे। किंग मेकर की भूमिका में नीतीश कुमार। लोकसभा चुनाव के नतीजे से यह साफ हो गया है कि केंद्र की नई सरकार के गठन में जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष व बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अहम भूमिका होगी। बता दें, न केवल केंद्र की नई सरकार में जदयू की अच्छी हिस्सेदारी होगी, बल्कि बिहार के हिस्से में भी अच्छे खासे मंत्री पद आएँगे। एनडीए की सहयोगी जदयू को भी केंद्रीय मंत्रिमंडल में महत्वपूर्ण जिम्मेदारी मिलेगी। लोकसभा की 12 सीटें जीतकर जदयू बिहार में सबसे ताकतवर राजनीतिक दल के रूप में उभर कर सामने आया है। खुद एनडीए के भीतर जदयू को कमतर कर आंका गया था, लेकिन जदयू ने 16 में से 12 सीटें जीतकर यह साबित कर दिखाया है कि बिहार की जनता में अब भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के चेहरे पर भरोसा है। वहीं 2020 के विधानसभा चुनाव में बड़े भाई के रूप में सामने आई भाजपा एनडीए में 17 में से 12 सीटें जीतकर दूसरे नंबर की पार्टी बनकर रह गई है। Jharkhand की लोकसभा सीटों पर वोटर्स को पसंद नहीं आए उम्मीदवार। लोकसभा चुनाव में बेहद चौंकाने वाले नतीजे आए हैं। बता दें, Jharkhand में भाजपा अपने पुराने प्रदर्शन को दोहराने में कामयाब नहीं रही। वहीं खूंटी से चुनाव मैदान में उतरे केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा के संसदीय क्षेत्र में करीब अठारह हजार और कोडरमा से केंद्रीय मंत्री अन्नपूर्णा देवी के संसदीय क्षेत्र में करीब बीस हजार नोटा के पक्ष में वोट पड़े हैं। वहीं इसी तरह सबसे ज़्यादा पलामू में लगभग उन्नीस हज़ार, जबकि राजमहल में करीब ग्यारह हज़ार और सिंहभूम में अठारह हज़ार नोटा के पक्ष में मत पड़े हैं। यह आंकड़े भी चौंकाने वाले हैं। इससे प्रतीत होता है कि वहां की जनता चुनाव मैदान में उतरे प्रत्याशियों को पसंद नहीं करती है। वहीं सभी चुनाव में नोटा का विकल्प दिया जाता है। अगर किसी को कोई प्रत्याशी पसंद नहीं आता है तो वह नोटा के पक्ष में मत कर सकता है। राज्य में दो संसदीय सीट खूंटी और कोडरमा है, जहां पर तीसरे स्थान पर नोटा रहा है। नीट में Jharkhand के मानव प्रियदर्शी को मिला रैंक वन। मानव प्रियदर्शी ने नीट 2024 अखिल भारतीय स्तर की परीक्षा में ऑल इंडिया रैंक वन 720 में 720 हासिल किया है। यह जेबीएम श्यामली और Jharkhand राज्य के लिए ऐतिहासिक क्षण है, जहां जेबीएम श्यामली रांची के एक छात्र ने एनईईटी परीक्षा में शुरुआती से ही अखिल भारतीय रैंक वन स्कोर कर सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। मानव प्रियदर्शी ने कहा है कि सफलता पाने का कोई रहस्य नहीं है, यह छात्रों की तैयारी, कड़ी मेहनत और सफलता से मिली सीख का परिणाम है। इसके लिए व्यक्ति को अपने लक्ष्य को प्राप्त करने पर ध्यान केंद्रित करना होगा। जवाहर विद्या मंदिर श्यामली के बारहवीं के वास्तविक छात्र मानव प्रियदर्शी ने प्रख्यात शिक्षकों और गुरुओं के मार्गदर्शन में एनईईटी 2024 परीक्षा में ए I R one हासिल कर अपने लिए एक अलग जगह बनाई है। गुमला पुलिस ने चालीस हजार की ब्राउन शुगर के साथ दो को भेजा जेल। नशा उन्मूलन के क्षेत्र में गुमला पुलिस के प्रयास रंग ला रहे हैं। थाना प्रभारी सुरेंद्र कुमार सिंह की पहल पर ब्राउन शुगर के खिलाफ शहरी क्षेत्र में लगातार छापेमारी हो रही है और पुलिस को सफलता भी मिल रही है। सोमवार की शाम थाना से डाकघर के समीप पुलिस ने ब्राउन शुगर के साथ दो युवकों को हिरासत में लिया है। पटेल चौक से थाना चौक के बीच कुछ युवकों द्वारा ब्राउन शुगर के कारोबार की गुप्त सूचना मिलने के बाद एसपी के निर्देश पर एसडीपीओ सुदेश प्रसाद यादव के नेतृत्व में छापेमारी दल का गठन किया गया था। राजमहल से जेएमएम के विजय हंसदा जबकि जमशेदपुर से बीजेपी के विद्युत वरण ने रचा इतिहास। राजमहल सीट पर जेएमएम प्रत्याशी विजय हंसदा ने जीत की हैट्रिक लगाई है। उन्होंने बीजेपी के ताला मरांडी को एक लाख अठहत्तर हजार दो सौ चौंसठ मतों से हराया है। वहीं जमशेदपुर से भाजपा प्रत्याशी विद्युत वरण महतो ने इतिहास रच दिया है। वे झामुमो के समीर कुमार मोहंती को दो लाख उनसठ हजार सात सौ बयासी मतों से परास्त किया है।
बता दें, विद्युत वरण महतो को सात लाख छब्बीस हज़ार एक सौ चौहत्तर मत मिले, जबकि समीर मोहंती को चार लाख छियासठ हज़ार तीन सौ बानवे मतों से ही संतोष करना पड़ा है। तीसरी बार मोदी सरकार को मिला देश की जनता का जनादेश, बाबूलाल मरांडी। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष व पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि देश और प्रदेश की जनता का जनादेश शिरोधार्य है। जनता ने तीसरी बार मोदी सरकार के संकल्प को साकार किया है। भारत के राजनीतिक इतिहास में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ऐसे राजनेता हैं जो पंडित जवाहरलाल नेहरू के बाद लगातार तीसरी बार भारत के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ लेंगे। Jharkhand की जनता ने नौ सीटों पर जीत दिलाकर एनडीए को फिर सबसे बड़े गठबंधन के रूप में स्थापित किया है। इधर Jharkhand में भाजपा की नौ सीटों और रांची से प्रत्याशी संजय सेठ की जीत पर भाजपा प्रदेश कार्यालय में जीत का जश्न का माहौल है। बीजेपी समर्थकों ने जमकर पटाखे फोड़े हैं। नेताओं और कार्यकर्ताओं ने एक दूसरे को अबीर गुलाल लगाकर जीत की बधाई दी है। बसंत सोरेन खुद की और पार्टी परिवार की साख बचाने में सफल रहे। हेमंत सोरेन के छोटे भाई और दुमका विधानसभा से विधायक मंत्री बसंत सोरेन खुद की और पार्टी परिवार की साख बचाने में सफल रहे हैं। दुमका से पार्टी प्रत्याशी नलिन सोरेन के जीत में बसंत सोरेन की अहम भूमिका बताई जा रही है। नलिन सोरेन के घोषणा और नामांकन के बाद से ही बसंत सोरेन दुमका में कैंप कर गए। यही कारण रहा है कि वे किसी भी अन्य सीटों के चुनावी सभा से बसंत सोरेन दूर रहे। यह भी कयास लगाए जाते रहे हैं कि बसंत सोरेन पार्टी और परिवार से नाराज चल रहे हैं, मगर वह सभी कयासों को बसंत ने दुमका की जीत के बाद पूरी तरह से धराशायी हो गया है। पार्टी दुमका की जीत पर बसंत की भूमिका को नज़रअंदाज नहीं कर सकती, इसलिए पार्टी दुमका पर जीत का सेहरा बसंत सोरेन के सिर बांधने को तैयार है। इस संबंध में पूछे जाने पर सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि निश्चित ही दुमका की जीत बसंत की भूमिका काफ़ी अहम रही है। कल्पना सोरेन की जीत और सीता सोरेन की हार पर जेएमएम कार्यालय में मना जश्न। गांडे विधानसभा उपचुनाव में कल्पना मुर्मू सोरेन और दुमका लोकसभा सीट से सीता सोरेन की हार पर झामुमो कार्यालय में जश्न मनाया गया। पार्टी कार्यालय हरमू में अबीर गुलाल लगाए गए, लड्डू बांटे गए। शिबू सोरेन जिंदाबाद, हेमंत सोरेन जिंदाबाद, बसंत सोरेन जिंदाबाद और कल्पना सोरेन जिंदाबाद के जमकर नारे लगाए गए। जय Jharkhand, जेल का ताला टूटेगा, हेमंत सोरेन छूटेगा के नारे भी लगाए गए। कल्पना की जीत और सीता की हार पर पार्टी महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि एक युवा नेता और परिवार के सदस्य को जब जेल भेज दिया तो उनकी युवा पत्नी बहुत विपरीत परिस्थितियों में परिवार से निकलकर वे सार्वजनिक जीवन में आई। उनका दर्द पार्टी और परिवार ने महसूस किया है। उनकी जीत हेमंत सोरेन, गांडे की जनता और पार्टी गठबंधन नेताओं की जीत है। रही बात सीता सोरेन की हार की, तो वह उनकी हार नहीं, भाजपा और मोदी की हार है, क्योंकि मोदी जी ने परिवार को तोड़ने और बांटने का काम किया है, यह तो होना ही था।
पलामू से बीडी राम की जीत, कहा यह जनता की जीत। भाजपा प्रत्याशी विष्णु दयाल राम पलामू लोकसभा सीट से दो लाख अठासी हजार छः सौ बाईस मतों से रिकॉर्ड जीत हासिल किया है। बीडी राम ने सात लाख बासठ हजार दो सौ नब्बे वोट हासिल किए हैं। वहीं इंडिया गठबंधन से आरजेडी की प्रत्याशी ममता भुइयां ने चार लाख तिहत्तर हजार छः सौ अड़सठ वोट हासिल की है। बता दें, जीत के बाद बीडी राम ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा है कि यह जनता की जीत है, यह विकसित भारत की जीत है। उन्होंने कहा है कि इस जीत के लिए मैं पलामू की जनता का आभार प्रकट करता हूं। वहीं जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह पलामू उपायुक्त शशि रंजन ने बीडी राम को जीत का प्रमाण पत्र सौंपा है। खूंटी से कालीचरण की जीत पर मनाया जश्न। Jharkhand के खूंटी लोकसभा सीट पर कांग्रेस ने जीत हासिल कर ली है। कालीचरण मुंडा ने खूंटी लोकसभा क्षेत्र से चुनाव जीत गए हैं। उन्होंने बीजेपी प्रत्याशी अर्जुन मुंडा को हराया है। बता दें कि खूंटी लोकसभा क्षेत्र के कांग्रेस प्रत्याशी कालीचरण मुंडा जीत गए हैं। जीत के बाद कार्यकर्ताओं ने जमकर जश्न मनाया। डीजे, आदिवासी नृत्य, ढोल नगाड़े के साथ पटाखा फोड़कर इंडिया गठबंधन के कार्यकर्ताओं ने खुशियां मनाया। वहीं आपको बता दें कि अपनी जीत के बाद खूंटी लोकसभा से कांग्रेस प्रत्याशी कालीचरण मुंडा ने संवाददाताओं से बात करते हुए कहा है कि वे खूंटी क्षेत्र के विकास के लिए काम करेंगे। Jharkhand की सबसे हाई प्रोफाइल सीट खूंटी लोकसभा क्षेत्र में सोलहवें राउंड में केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा को तीन लाख संतावन हजार आठ सौ चौरानवे मत एवं कांग्रेस प्रत्याशी कालीचरण मुंडा को पाँच लाख छत्तीस सौ तेरह वोट प्राप्त हुए हैं। क्या कल्पना सोरेन बनेंगी Jharkhand की पहली महिला मुख्यमंत्री? हलचल तेज। Jharkhand के पूर्व सीएम हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन ने गांडे विधानसभा सीट से जीत हासिल की है। दरअसल Jharkhand में लोकसभा चुनाव के साथ साथ गांडे विधानसभा का भी उपचुनाव हुआ था, जिसकी मतगणना भी मंगलवार को हुई। कल्पना सोरेन की जीत से पार्टी के नेताओं और समर्थकों में काफी खुशी है। वहीं चुनाव जीतते ही Jharkhand के सियासी गलियारे में कल्पना सोरेन को सीएम बनाने की चर्चा भी तेज हो गई है। दरअसल चुनाव के दौरान राजनीतिक गलियारों से एक खबर तेजी से आने लगी थी कि अगर कल्पना सोरेन गांडे विधानसभा उपचुनाव जीतती हैं तो वो Jharkhand की अगली सीएम हो सकती है। बता दें, पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन ने विधानसभा उपचुनाव में छब्बीस हजार चार सौ तिरासी मतों से जीत हासिल की है। आदिवासी छात्र संघ ने जीतने वाले सांसदों को बधाई दी। आदिवासी छात्र संघ के केंद्रीय अध्यक्ष सुशील उरांव, संयोजक जलेश्वर भगत ने केंद्र में सरकार बनाने वाली पार्टी और Jharkhand में जीतने वाले सभी सांसदों को बधाई दी है। उम्मीद की है कि केंद्रीय स्तर पर सांसद में जाकर Jharkhand की आवाज़ बनेंगे और आदिवासी व जनजातीय मुद्दों को मुखर होकर रखेंगे। उन्होंने कहा है कि लोकसभा चुनाव का परिणाम यह इंगित करता है कि Jharkhand में जनजातीय मुद्दा जैसे सरना कोड, पांचवी अनुसूची, पेशा कानून, आरक्षण और अन्य अस्थायी मुद्दे भी चुनाव को प्रभावित कर सकते हैं। उन्होंने कहा है कि आदिवासी सीटों पर भाजपा का हारना और इंडिया गठबंधन का जीतना बताता है कि चार महीने बाद आने वाले विधानसभा चुनाव में भी स्थानीय व जनजातीय मुद्दों पर अगर ध्यान नहीं दिया तो पार्टियों को इसका परिणाम भुगतना पड़ेगा।
पलामू के डाल्टनगंज पुलिस लाइन में पेड़ गिरने से चार जवान जख्मी, दो रेफर। पलामू के डाल्टनगंज पुलिस लाइन के मुख्य गेट पर मंगलवार की सुबह अंदर से सूख कर कमजोर हो चुका भारी भरकम पेड़ उखड़ कर गिर गया, जिससे जिला बल के तीन एवं होमगार्ड के एक जवान जख्मी हो गए। एक बुलेट मोटरसाइकिल और एक कार को भी नुकसान हुआ है। जिला पुलिस बल के दो जवानों को रांची रिम्स रेफर कर दिया गया है। जख्मी जवानों में जिला पुलिस बल के आरक्षी नित्यानंद महतो एवं जयदेव सिंह एवं हवलदार इमामुद्दीन, वहीं होमगार्ड के जवान नागेंद्र मिश्रा हैं। जानकारी के अनुसार मंगलवार सुबह करीब सात बजे जिला बल और होमगार्ड के जवान पुलिस लाइन के मुख्य गेट पर खड़े थे। इसी बीच भारी भरकम पेड़ उखड़ कर गिर गया। अचानक पेड़ गिरने से जवानों को भागने का मौका नहीं मिला और वे जख्मी हो गए। पाला बदलने वाले कई दिग्गजों की करारी हार। इस बार पाला बदलकर दूसरे दलों से चुनाव लड़ने वाले कई नेताओं को हार का सामना करना पड़ा है। इसमें गीता कोड़ा, जेपी पटेल, सीता सोरेन, ममता भुइयां शामिल हैं। बता दें, इनमें सीता सोरेन ही ननील सोरेन को टक्कर दे पाई। हालाँकि अंत में उनकी भी हार हो गई है। वहीं अपने अपने दलों से बागी होकर निर्दलीय चुनाव लड़ने वालों को भी मुँह की खानी पड़ी है। जनता ने उन सभी को नकार दिया है। पाला बदलकर चुनाव लड़ने वाले नेताओं की बात करें तो इनमें सबसे बड़ा नाम सीता सोरेन का है। जामा से विधायक रही सीता सोरेन झामुमो अध्यक्ष शिबू सोरेन की बड़ी बहू हैं। उन्होंने चुनाव से पहले भाजपा में सम्मिलित होकर दुमका से चुनाव लड़ा था। इसी तरह भाजपा के टिकट पर विधानसभा चुनाव जीतने वाले जेपी पटेल ने कांग्रेस में शामिल होकर हजारीबाग से चुनाव लड़ा था। ढुल्लू महतो ने राम राज मंदिर में माथा टेका। धनबाद लोकसभा सीट से भाजपा प्रत्याशी ढुल्लू महतो ने मंगलवार की शाम अपने पैतृक गाँव चिटाही स्थित रामराज मंदिर में माथा टेका। पुजारी से विजय श्री की माला पहनकर शाम चार बजे मतगणना स्थल कृषि बाजार समिति बरड़वा के लिए रवाना हुए। ढुल्लू महतो ने रामराज मंदिर में भगवान राम और माता सीता की प्रतिमा को दंडवत प्रणाम किया। साथ ही मंदिर में विभिन्न देवी देवताओं और पुजारियों का चरण स्पर्श कर आशीर्वाद लिया। वह अपनी जीत के प्रति आश्वस्त लग रहे थे। इससे पहले ढुल्लू दिन भर चिटाही स्थित अपने आवास से ही समर्थकों से मतगणना की जानकारी फोन व टीवी के माध्यम से लेते रहे। एक लाख से अधिक मतों से बढ़त मिलने के बाद ढुल्लू ने धनबाद के लिए रवाना होने से पहले पत्नी व परिवारजनों के फोटो खिंचवाए हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.